वेरी गुड इवनिंग है सभी का और स्वागत है आप सभी का dikshant ias के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इस ज्योग्राफी के NCERT के स्पेशल सेशन में। मैं शंकर झा, धीरज कुमार जी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग इसमें एक जैव विविधता वाला टॉपिक है उसके ऊपर हम लोग क्लास करने जा रहे हैं, ठीक है ना। तो इसके ऊपर जो क्लास करेंगे, क्योंकि कल आपने जो पृथ्वी पर जीवन वाला क्लास किया था, तो जैव विविधता में जो टॉपिक जैव विविधता का वितरण है क्या है, किस तरीके से है, उस पर हम लोग चलते हैं। और जैसे हम फॉर्मेटिंग कर रहे हैं तो बायोडाइवर्सिटी का टॉपिक है और इस बायोडाइवर्सिटी वाले टॉपिक में यहाँ से बहुत ही क्वेश्चन आते हैं, हमें ध्यान से समझना है। तो हम लोग इसकी एक फॉर्मेटिंग कर लेते हैं कि इस टॉपिक में हमें कौन-कौन से एरिया को कवर करना है। तो सबसे पहले इसमें हम लोग जानेंगे बायोडाइवर्सिटी क्या है, जैव विविधता क्या है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे, जो आप पढ़ाई शुरू किए होंगे तो जानते भी होंगे। दूसरा इसमें हम लोग जानेंगे जैव विविधता के बारे में कि जैव विविधता का जो वितरण है, जैव विविधता का वितरण, जैव विविधता का वितरण किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, इसके बारे में जानेंगे। तीसरा सेगमेंट जो हो जाएगा वो हो जाएगा जैव विविधता का स्तर, लेवल ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता का स्तर। हम बिल्कुल NCERT को इस तरीके से फॉर्मेटिंग कर दिया है कि आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। जैव विविधता के स्तर के बाद जो सेगमेंट है वो है हमारे लिए जैव विविधता का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ बायोडाइवर्सिटी क्या है हमारे लिए, वो हो जाएगा। महत्व के बाद जब हम लोग चलेंगे जैव विविधता पर तो फिर इसमें क्या आ जाएगा कि जैव विविधता के ह्रास का कारण क्या है, ह्रास का कारण यानी जैव विविधता का विनाश क्यों हो रहा है, इसके कारण हो जाएंगे। विनाश के बाद हम लोग थोड़ा सा इसमें एक सेगमेंट आ जाएगा आईयूसीएन का जो वर्गीकरण है जीवों का, कुछ उसके बारे में हमें जानना है। आईयूसीएन का वर्गीकरण, आईयूसीएन के वर्गीकरण के बाद आप जाएंगे तो फिर जो जैव विविधता संरक्षण के दिशा में कुछ प्रयास के ऊपर चर्चा किया गया है तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, जैव विविधता संरक्षण। फिर इसमें एक महा जैव विविधता केंद्र के बारे में चर्चा किया गया है, महाजैव विविधता केंद्र, मेगा बायोडायवर्सिटी केंद्र कहेंगे। विविधता, जैव विविधता के संरक्षण के प्रयास को दो तरीके से, कुछ जो इसमें अंतर्राष्ट्रीय प्रयास है उसके बारे में चर्चा किया गया है और कुछ हमारे यहाँ जो जैव विविधता के संरक्षण के प्रयास किए गए हैं उसमें एक दो पॉइंट को इसमें नोटिस किया गया है।
जैव विविधता के ह्रास के कारणों को दो सेगमेंट में समझेंगे। कुछ इसके ह्रास के विनाश के प्राकृतिक कारण भी हो जाएंगे और कुछ इसके विनाश के जो मानव जनित कारण है वो भी हो जाएंगे, जिसको हम लोग एंथ्रोपोजेनिक कॉज कहते हैं, वो हो जाएंगे। जैव विविधता का जो महत्व होगा ये भी तीन सेगमेंट के सहारे समझा जाएगा। जैव विविधता का एक पारिस्थितिकीय महत्व देखेंगे, इकोलॉजिकल एस्पेक्ट क्या है, पारिस्थितिकीय महत्व, इकोलॉजिकल एस्पेक्ट क्या है। दूसरा, जैव विविधता का आर्थिक महत्व क्या है, इकोनॉमिकल एस्पेक्ट क्या है। और जैव विविधता का वैज्ञानिक महत्व क्या है, साइंटिफिक उपादेयता क्या है, वैज्ञानिक महत्व क्या है, वो हो जाएगा। जैव विविधता के स्तर का निर्धारण भी तीन तरीके से हो जाएगा। इसमें एक होता है जिसको हम लोग कहते हैं आनुवांशिक विविधता, आनुवांशिक डाइवर्सिटी के आधार पर आनुवांशिक विविधता यानी जेनेटिक डाइवर्सिटी के आधार पर। दूसरा हो जाएगा जिसको हम लोग कहेंगे प्रजातीय विविधता, प्रजातीय विविधता स्पीसीज डाइवर्सिटी के आधार पर होता है। और तीसरा जो होता है उसको हम लोग कहते हैं परितंत्रीय विविधता या पारिस्थितिकीय विविधता कहेंगे, इकोसिस्टम की विविधता, ये हो जाएगा। जैव विविधता के वितरण को देखेंगे और फिर जैव विविधता क्या है। तो अब इस टॉपिक का पूरी तरीके से फ्रेमवर्क बन चुका है। एक बार आप फिर से समझिए, इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी, दूसरा है जैव विविधता का वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, तीसरा है जैव विविधता का स्तर, लेवल या लेयर ऑफ बायोडाइवर्सिटी। तो लेवल ऑफ बायोडाइवर्सिटी को तीन तरीके से समझाया गया है, आनुवांशिक डाइवर्सिटी के स्तर पर, स्पीसीज डाइवर्सिटी के स्तर पर एंड इकोसिस्टम की डाइवर्सिटी के स्तर पर। फिर जैव विविधता का हमारे आपके लिए क्या महत्व है ये हमें समझना है। तो जैव विविधता के महत्व को तीन तरीके से है, एक इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है, इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस है एंड साइंटिफिक इंपॉर्टेंस के तहत समझाया गया है। जैव विविधता के ह्रास के कारणों को दो भागों में, एक प्राकृतिक कारक यानी नेचुरल कॉज, दूसरा मानव जनित यानी कि एंथ्रोपोजेनिक कॉज। आईयूसीएन का वर्गीकरण होगा। इस वर्गीकरण में आप देखेंगे कि आईयूसीएन के द्वारा जीवों को तीन कैटेगरी में रखा गया है उसके संरक्षण के उद्देश्य से। फिर जैव विविधता के संरक्षण के ऊपर कुछ चर्चा किया गया जिसमें एक अंतर्राष्ट्रीय प्रयास की चर्चा है, दूसरे हमारे यहाँ के कुछ राष्ट्रीय प्रयास की, और फिर महाजैव विविधता केंद्र के बारे में है। तो आइए सबसे पहले हम 10-15 मिनट अभी कंटिन्यू क्लास करते हैं और क्लास करने के बाद कुछ दो सेगमेंट को जानते हैं, फिर हम आपके पास आएंगे, आपके जो भी क्वेरीज होंगे, प्रश्न होंगे इससे संबंधित, हम उस पर चर्चा करेंगे। <clears throat> तो अब आइए आप यहाँ पर इस चीज को जानिए। सबसे पहले क्या है कि जैव विविधता क्या है। जैव विविधता, जैव विविधता क्या है? तो अगर हम जैव विविधता को समझते हैं तो इसमें क्या है कि जैव विविधता जो है दो शब्दों के मेल से बना है। इसमें एक है जैव और दूसरा जो है बायोडाइवर्सिटी, यानी कि दूसरा जो है विविधता या जिसको आप कह सकते हो डाइवर्सिटी है। यहाँ पर जैव का अर्थ क्या हो जाएगा? जीवन है, जिसमें जीवन है या जीव का हम यहाँ पर अर्थ लेंगे, या बायोडाइवर्सिटी तो जैसे जीव है तो जैव या बायोडाइवर्सिटी इसका सीधा सा अर्थ क्या हो गया कि जीवन वाले में, जिसमें जीवन है, इसका अर्थ यह है। और इसका अर्थ है विविधता को हम लोग यही लेंगे। इसका अर्थ ये निकलता है कि एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में जो पाए जाने वाले पौधों के प्रकार होते हैं, एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले पौधों के प्रकार, दूसरा जो प्राणियों की संख्या और उनके प्रकार होते हैं, और दूसरा जो सूक्ष्मजीवी की संख्या और उनके प्रकार होते हैं, इन सभी को शामिल करके हम क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। तो बायोडाइवर्सिटी दो शब्दों के मेल से बना हुआ है, बायो प्लस डाइवर्सिटी। यहाँ बायो का अर्थ है जीवन या जीव, डाइवर्सिटी का अर्थ है विविधता, अर्थात जीव की विविधता। तो इसको जब आप परिभाषा के रूप में बांधेंगे तो इसका अर्थ ये होता है कि एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले पादप, समस्त प्राणी और जो सूक्ष्म जीवियां हैं, उन सभी की जो विविधताएं हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। अब ये जो जैव विविधता है इसको आप अगर और बेहतर तरीके से समझते हैं तो जैव विविधता जो है ये हमारे लिए एक प्रकार से क्या है, प्राकृतिक संपदा भी है, नेचुरल सोर्सेज भी है, सजीव संपदा है। ये जैव विविधता का वर्तमान जैव विविधता जो पृथ्वी पर है, ये जैव विविधता लाखों वर्षों के इतिहास का परिणाम है, लाखों वर्षों के विकास के इतिहास का परिणाम है, विकास का परिणाम है। यानी कि प्रेजेंट समय में पृथ्वी पर जो बायोडायवर्सिटी पाई जाती है वो आज का नहीं है, बल्कि पृथ्वी के उद्गम से लेकर और अभी तक बहुत सारे जीवों का विलोपन हुआ, उसके स्थान पर बहुत सारे नए जीव आए। तो प्रेजेंट में जो पृथ्वी पर पादप, वनस्पति अर्थात जो प्राणी है, जो सूक्ष्मजीवी है, इनकी जो विविधता पाई जाती है वो लाखों वर्षों के विकास प्रक्रिया का परिणाम है। ये जो जैव विविधताएं हैं बेसिकली क्या है कि ये जीव के आनुवांशिक और उनके द्वारा निर्मित तंत्र से है, ठीक है ना, उनके अनुवांशिक और उनके द्वारा निर्मित तंत्र से है। फिर आप समझिए कि पृथ्वी पर जो प्रजातियों की औसत आयु मानी गई है, प्रजाति की औसत आयु, तो एनसीईआरटी के हिसाब से आप देखेंगे तो पृथ्वी पर जो प्रजाति की औसत आयु मानी गई है वो 10 वर्ष से यानी 10 से 40 लाख वर्ष तक प्रजाति की औसत आयु मानी गई है। और ऐसा माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी की लगभग 99% प्रजातियां जो कभी इस पृथ्वी पर रहती थी वो लगभग लुप्त हो चुकी है या उसका विनाश हो चुका है। तो इस तरीके से आप ये समझिए कि इसका अर्थ है कि अगर पृथ्वी पर पाई जाने वाली पहले के 99% प्रजातियों का विनाश हो चुका है और उसके बावजूद भी इस पृथ्वी पर इतनी जैव विविधता है, इसका सीधा शर्त निकलता है कि जैव विविधता का विनाश और उसका निर्माण होते रहता है। ये प्रकृति का एक नियम है कि पुराने जीव जाएंगे और नए जीव उसके स्थान पर आएंगे। लेकिन ये विनाश के ऊपर कब निकलता है, तो जब प्रकृति के द्वारा किसी जीवों को समाप्त किया जाता है तो प्रकृति में इतनी क्षमता होती है कि नए सिरे से उस जीव को ले आए। लेकिन जब मानवीय प्रक्रम अधिक हो जाता है और उसके विलोपन का दर तेज हो जाता है तो वो जैव विविधता के विनाश का कारण बन जाता है। तो जैव विविधता जो है इस तरीके से समझना है कि ये हमारे लिए एक प्राकृतिक संपदा है। वर्तमान पृथ्वी पर जो जैव विविधता पाई जाती है वो जीवन के लाखों वर्षों के विकास प्रक्रिया का परिणाम है। प्रजाति की औसत आयु 10 से 40 लाख वर्ष मानी गई है। ऐसा माना जाता है कि 99% प्रजाति जो पहले पृथ्वी पर पाए जाते थे अब नहीं पाए जाते हैं, यानी कि उनका किसी न किसी कारण से विलोपन हो चुका है। सेकंड सेक्शन जो इसमें हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जैव विविधता का वितरण। जैव विविधता का वितरण, तो जैव विविधता का वितरण जो है सबसे पहले आप ये ध्यान में रखेंगे कि ये सर्वत्र एक समान नहीं है। पृथ्वी पर क्या है कि सर्वत्र एक समान नहीं है, कहीं पर जीवन की विविधता अधिक है तो कहीं पर क्या है, कम है। और चूंकि जैव विविधता के वितरण को जो प्रभावित करने वाले कारक होते हैं वो जियोक्लाइमेटिकल फैक्टर होते हैं, कुछ नेचुरल कारक। तो चूंकि पृथ्वी पर जियोक्लाइमेटिकल फैक्टर सभी जगह एक समान नहीं है, इसलिए पृथ्वी पर हमें जैव विविधता भी सर्वत्र एक समान नहीं मिलती है। इसको आपको तीन पॉइंट के सहारे समझना है। सबसे पहले क्या है कि नॉर्मल अगर आप इस ग्लोब को देखें और अगर ये इक्वेटर हो जाए, 0 डिग्री हो जाए, तो विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जैसे जैसे आप जाएंगे तो प्रजातीय विविधता में कमी आती जाती है। इस तरीके से आपको समझना है कि विषुवत रेखा के पास ये फैला हुआ है, इसका अर्थ है कि विषुवत रेखा के पास प्रजातीय विविधता अधिक पाई जाती है, और जैसे जैसे विषुवत रेखा से हम उत्तर और दक्षिण की ओर जाते हैं तो प्रजातीय विविधता कम होने लगती है, लेकिन किसी एक प्रजाति के अंतर्गत जीवों की संख्या आपको अधिक मिलेगी। तो जैव विविधता का वितरण जो सर्वत्र एक समान नहीं है, इसको तीन पॉइंट के सहारे समझना है। सबसे पहला कि पृथ्वी पर विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर, चाहे उत्तरी गोलार्ध जाए या दक्षिणी गोलार्ध जाए, यहाँ पर प्रजातियों की विविधता कम होते जाती है, लेकिन जीवों की संख्या बढ़ते जाती है। दूसरा जो आपको इसको समझना है और समान वितरण को, वो इस तरीके से समझना है कि पर्वतों पर क्या होता है कि अगर आप इसको पर्वत मान लें, माउंटेन रीजन मान लें, तो पर्वतों पर क्या होता है कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे जैव विविधता क्या होता है, कम होते जाते है। इसका अर्थ है कि पर्वत के निम्न ऊंचाई पर जैव विविधता अधिक होगी और फिर जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ते जाती है जैव विविधता कम होते जाती है। और तीसरा पॉइंट आपको ये समझना है कि अगर हम इसे सी लेवल मान लें, इसे सी लेवल मान लें, तो सागर में जैसे जैसे गहराई बढ़ते जाएगी, गहराई बढ़ने के साथ क्या होती है, गहराई बढ़ेगी, जैव विविधता कम होगी। बढ़ती गहराई के साथ गहराई बढ़ेगी तो क्या होगी, जैव विविधता कम होगी। तो इस तरीके से विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर जैव विविधता में कमी आना, पर्वतीय क्षेत्रों में ऊंचाई बढ़ने के साथ जैव विविधता में कमी आना, और सागर में गहराई बढ़ने के साथ यानी सी लेवल से नितल की ओर जाने पर जैव विविधता में कमी आती जाती है। और ये जो जैव विविधता में इस तरह की कमी आती जाती है, इसको हम लोग जैव विविधता प्रवणता कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? जैव विविधता प्रवणता यानी बायोडाइवर्सिटी ग्रेडियंट के नाम से जाना जाता है। इसको क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी ग्रेडियंट के नाम से जानते हैं। तो ये UPSC में यहाँ से स्टेटमेंट करके प्रश्न आए हुए हैं जो आपको जनरली पकड़ में नहीं आएगा, लेकिन ये जो हमने तीन डायग्राम बनाया है इससे आप याद रखेंगे कि विषुवत रेखा से इक्वेटर की ओर प्रजातीय विविधता कम होगी, जैव विविधता कम होगी, और फिर पर्वतीय क्षेत्रों में ऊंचाई बढ़ने के साथ जैव विविधता कम होगी, अर्थात निम्न ऊंचाई वाले क्षेत्रों में पर्वत के निचले भागों में बायोडायवर्सिटी अधिक, ऊंचे भागों में कम। सी सरफेस से जैसे जैसे आप नितल की ओर जाएंगे जैव विविधता की मात्रा कम होते जाती है। इसका अर्थ है कि सागर के ऊपरी मंडलों में बायोडायवर्सिटी अधिक मिलेगी और जैसे जैसे गहराई बढ़ेगी बायोडायवर्सिटी कम होती जाएगी। और संसार में ऐसे क्षेत्र जहां पर प्रजातीय विविधता अधिक पाई जाती है, यानी कि पादप की, जंतु की प्रजातीय विविधता अधिक पाई जाती है, उसे ही हम प्रकृति में हॉट स्पॉट का क्षेत्र कहते हैं, जो अब आएगा। तो इस तरीके से जैव विविधता के वितरण को जब हम लोग दर्शाते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, जैव विविधता प्रवणता कहते हैं या बायोडायवर्सिटी ग्रेडियंट के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा जैव विविधता का स्तर। जैव विविधता का स्तर, तो जैसे मैंने पहले ही कहा कि जैव विविधता के स्तर का जो निर्धारण होता है ये तीन आधार पे, हालांकि एनसीईआरटी में ये तीन दिया हुआ वो हम बताते हैं, लेकिन इसके चार आधार होते हैं। इसमें एक आधार जो होता है इसको हम लोग कहते हैं आनुवांशिक डाइवर्सिटी। क्या कहेंगे इसको? आनुवांशिक विविधता, जेनेटिकल डाइवर्सिटी है। दूसरा जो है उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रजातीय विविधता कहेंगे, स्पीसीज डाइवर्सिटी के आधार पर होता है। और तीसरा जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, परितंत्रीय विविधता कहते हैं, इकोसिस्टम की विविधता कहेंगे, परितंत्र की विविधता। तो इसको समझेंगे कैसे और ये किस चीज को निरूपित करता है, और जब हम इन तीनों को जानते हैं तो किसको कहेंगे। इस तीनों से हमें ये पता चलता है, आप ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे कि इससे हम तीनों से ये निकालेंगे कि किसी प्राकृतिक पर्यावरण में प्रजाति रिचनेस का कौन केंद्र होगा, यानी कि प्रजाति के समृद्धि वाला क्षेत्र कौन होगा, वो हम इस तीनों के आधार पर निर्धारित करते हैं, यानी आनुवांशिक विविधता के आधार पर, प्रजातीय विविधता के आधार पर और परितंत्रीय विविधता के आधार पर। तो आनुवांशिक विविधता जो होती है ये बेसिकली क्या है कि किसी भी प्रजाति या जीव के अंतर्गत पाई जाने वाली जो जीन की विविधता होती है उसको हम लोग क्या कहेंगे, आनुवांशिक विविधता। क्योंकि किसी भी जीव में जो विविधता होती है वो किसके कारण होती है, जीन के कारण होती है। तो ये किसकी विविधता को दिखाता है, आनुवांशिक विविधता जीन की विविधता को दर्शाता है। अब पहला, दूसरा क्या है कि जो समान भौतिक, जैसे समान भौतिक लक्षणों का जो समूह होता है या समान भौतिक लक्षणों वाले जीवों के जो समूह होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, प्रजाति। अर्थात समान, आ, समान आ, जो आ, भौतिक लक्षणों के समान भौतिक फिजिकल समान भौतिक लक्षणों वाले समान भौतिक लक्षणों वाले लक्षणों वाले जीवों के समूह, समान भौतिक लक्षणों वाले जीवों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, प्रजाति कहते हैं। तो इस दृष्टिकोण से देखेंगे तो मानव जो है आनुवांशिक रूप से क्या है? होमोसेपियंस है। मानव जो है वो आनुवांशिक रूप से क्या है? होमोसेपियंस है। लेकिन इसका रंग, कद, काठी, शरीर का काया क्या सबका एक समान है? आनुवांशिक रूप से या वैज्ञानिक रूप से हम आप सभी होमोसेपियंस हैं, लेकिन कद, काठी, काया सबसे हम लोग क्या है, एक दूसरे से डिफरेंट है। और ये एक दूसरे से डिफरेंट क्यों है? ये जीन के कारण। ये जीन का गुण कहाँ से आया है? माता पिता के संतति कोशिकाओं से। इसका अर्थ ये है कि किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में जीवों के बीच जितने ही जीन संबंधी विविधता होगी उसको हम क्या कहेंगे? जैव विविधता वहां पर अधिक होगी। ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरा है प्रजातीय विविधता का अर्थ होता है कि एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में, एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में ये किसको व्यक्त करता है? तो एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में ये प्रजातियों के अनेक रूपता को व्यक्त करता है। और न केवल अनेक रूपता को व्यक्त करता है कि इस निर्धारित क्षेत्र में प्रजातियों की संख्या क्या है, नंबर ऑफ स्पीसीज की संख्या क्या है, उसको ये व्यक्त करता है। जो प्रजाति और संख्या किससे व्यक्त होती है? तो प्रजाति की समृद्धि, उसके प्रकार, उसकी बहुलता से। यानी कि संख्या को प्रकट, यानी कि प्रजाति की जो समृद्धि है, उसके जो प्रकार हैं और साथ ही साथ उसकी जो बहुलता है, उससे उसकी संख्या प्रकट होती है। और जब किसी प्राकृतिक वातावरण में एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में प्रजातियों की संख्या अधिक होती है तो प्रजातीय विविधता वाले जो क्षेत्र होते हैं प्राकृतिक पर्यावरण में, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? हॉट स्पॉट कहते हैं। इसी को हम लोग जैव विविधता का हॉट स्पॉट कहते हैं। तो प्रजातीय विविधता का अर्थ क्या निकलता है कि यह एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में प्रजातियों के अनेक रूपता को व्यक्त करता है। इसका अर्थ है कि ये प्रजातियों की संख्या यानी कि पादप, जंतु, सूक्ष्मजीवी के अंतर्गत कितने प्रकार की प्रजातियां पाई जाती है। और संख्या किससे संबंध होगा तो प्रकट होगा तो जो प्रजातियों की समृद्धि है उससे, जो प्रकार है उससे, और जो बहुलता है उससे। और जब एक निश्चित क्षेत्र में प्रजातियों की संख्या काफी बहुत पाई जाती है तो फिर हम उसे क्या कहते हैं? हॉट स्पॉट रीजन के नाम से भी जानते हैं। परितंत्रीय विविधता करता है कि पृथ्वी जो एक बृहद परितंत्र है, यह पृथ्वी जैसे मान लीजिए कि ये एक पृथ्वी परितंत्र है, पृथ्वी क्या है? एक बृहद जैव मंडल पारिस्थितिक तंत्र है। और ये जो पृथ्वी बृहद जैव मंडल पारिस्थितिक तंत्र है, ये जीवों के आवास के आधार पर कई प्राकृतिक पर्यावरण में, कई जीवों में या कई पारिस्थितिक तंत्र में बटा हुआ है। इस तरीके से आपको समझना है परितंत्रीय विविधता को दो तरीके से।
कि पृथ्वी जो एक बृहद जैवमंडल है, ये जैवमंडल जीवों के आवास के आधार पर कई परितंत्रों में बटा हुआ है और फिर एक परितंत्र के अंतर्गत जो है आवास की काफी विविधता होती है। तो पृथ्वी परितंत्र में जीवों के लिए जो आवास की विविधता होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, परितंत्रीय विविधता कहते हैं। अगर एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में आवास की संख्या अधिक है, इसका अर्थ है कि वहां पर जीवों की संख्या अधिक होने की संभावना होती है, तो इसको हम लोग परितंत्रीय विविधता कहते हैं। तो इन तीनों के आधार पर, अर्थात आनुवांशिक डाइवर्सिटी, प्रजातीय विविधता और परितंत्रीय विविधता के आधार पर हम किसी भी क्षेत्र में ये निर्धारित करते हैं कि प्रजातियां कितनी समृद्ध अवस्था में है और कौन सा क्षेत्र जो है इकोलॉजिकल हॉट, ये पारिस्थितिकीय जो है हॉट स्पॉट के रूप में, जैव विविधता के हॉट स्पॉट के रूप में जाना जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा जैव विविधता का हमारे लिए महत्व क्या है, ये इंपॉर्टेंस क्या है। तो इंपॉर्टेंस को तीन पॉइंट के सहारे बताया गया है जिसको आपको समझना है। एक है जैव विविधता का पारिस्थितिकीय महत्व क्या है, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस क्या है, जैव विविधता का पारिस्थितिकीय या पर्यावरणीय महत्व क्या है, जैव विविधता का आर्थिक महत्व क्या है, इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस क्या है। हालांकि इसमें तीन ही पॉइंट दिया हुआ है, लेकिन इसके और कई सारे डायमेंशन होते हैं। और फिर इसका वैज्ञानिक महत्व क्या है, इसके राजनीतिक महत्व हो सकते हैं जैव विविधता के, इसके सामाजिक महत्व हो सकते हैं, इसके नैतिक महत्व हो सकते हैं, ये सारी चीजें इसमें आ सकती है। तो, तो इसके कारण क्या होता है कि आपको थोड़ा सा ध्यान से, पारिस्थितिकीय महत्व का क्या अर्थ है कि जैव विविधता के अंतर्गत हम लोगों ने क्या देखा है कि वनस्पति भी शामिल है, सभी जीव जंतु शामिल हैं और जो सूक्ष्म जीवी है वो भी इसमें शामिल है। तो इस दृष्टिकोण से अगर देखेंगे तो जैव विविधता का जो पहला पारिस्थितिकीय महत्व उभर कर आता है वो ये उभर कर आता है कि जैव विविधता जो है प्राकृतिक पर्यावरण में पोषक तत्वों के चक्रण में सहायक है। पोषक तत्वों के किसमें? तो ये पोषक तत्वों के चक्रण में सहायक है। कल आपने देखा था जैव भू रसायन चक्र के बारे में पढ़ा था, तो जैव भू रसायन चक्र में हमने देखा था कि किस तरीके से रासायनिक चीजों का चक्रण होता है। तो जैव विविधता ये क्या करता है, पोषक तत्वों के चक्रण में सहायक है। दूसरा, जैव विविधता क्या है, दूसरे जीवों के पनपने और विकास में सहायक है। दूसरे जीवों के दूसरे जीवों के पनपने और विकास में सहायक है। दूसरे जीवों के पनपने और विकास में, जैसे खुद अपने ऊपर हम लोग लागू कर लेते हैं कि हम लोगों के विकास में वनस्पति का जो जीव जंतु उसका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हम प्रत्येक प्रकार की चीजें लगभग उन्हीं से प्राप्त करते हैं। भोजन प्राप्त करना हो, मांस प्राप्त करना हो, ऊन प्राप्त करना हो, इस तरह की जो भी चीजें होती है वो हमें इनसे प्राप्त होती है। फिर तीसरा इनका पारिस्थितिकीय महत्व क्या है कि ये वायुमंडलीय गैसों को स्थिरता प्रदान करते हैं। गैसों को क्या करते हैं? स्थिरता प्रदान करते हैं, गैसों को स्थिरता प्रदान करते हैं। चौथा इनका पर्यावरणीय महत्व क्या है कि ये जलवायु नियंत्रण में सहायक होते हैं। सबसे प्रमुख मुद्दा यही है कि ये जलवायु नियंत्रण में सहायक होते हैं। पांचवा ये क्या करते हैं, जो जैव विविधता होते हैं ये पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखने में सहायता करते हैं, पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखने में हमारी मदद करते हैं। तो पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से क्या है कि जैव विविधता हमारे लिए कई प्रकार से पर्यावरण के लिए पारिस्थितिकीय महत्व रखता है। जैव विविधता का आर्थिक महत्व क्या होगा, अब इसमें कहने की कोई चीज नहीं है कि आप खुद समझ सकते हैं। जैसे हम लोगों ने कहा कि अपने ऊपर आप लागू कीजिए या अपने ऊपर को समझिए कि हमें वनस्पति से, जंतु से क्या प्राप्त होता है। तो चूंकि जैव विविधता का आर्थिक महत्व क्या है कि हमें यहाँ से प्राकृतिक संसाधन, चूंकि पहले भी बताया कि जैव विविधता क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन है। तो डिफरेंट प्रकार के जो जैविक संसाधन होते हैं वो हमें इससे प्राप्त होता है। तो प्राकृतिक संसाधन की हमें इससे क्या होती है, प्राप्ति होती है। फिर इसी से हमें क्या मिलता है, ईंधन मिलता है, ईंधन मिलता है, चारा मिलता है, सारी ये जो प्राकृतिक संसाधन है। कृषि संसाधन की हमें प्राप्ति होती है, हालांकि कृषि हम करते हैं लेकिन हमें कृषि संसाधन की प्राप्ति होती है, जिसको हम लोग कृषि जैव विविधता का क्षेत्र भी कहते हैं। ठीक है। फिर इससे हमें क्या मिलता है, भोज्य पदार्थ की प्राप्ति होती है, खान पान भोज्य पदार्थ की प्राप्ति होती है। इससे हमें औषधि की प्राप्ति होती है। इससे हमें क्या मिलता है, भोज्य पदार्थ की प्राप्ति होती है, औषधि की प्राप्ति होती है। छठा क्या है कि इससे हमें कई प्रकार के सौंदर्य सामान भी प्राप्त होते हैं, सौंदर्य सामान भी प्राप्त होते हैं, सौंदर्य प्रसाधन। तो हमारे लिए क्या है, जैव विविधता का बहुत महत्व है। ये जैव विविधता हमें उद्योगों के लिए क्या है, कच्चे माल भी प्रदान करते हैं। कई सारे उद्योग जो होते हैं वन आधारित उत्पादों पर आधारित होते हैं, मांस प्रसंस्करण उद्योग होता है जो जीवों से हमें प्राप्त होता है। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से आर्थिक रूप से हम जैव विविधता पर निर्भर हैं। इसकी वैज्ञानिक उपादेयता या इसका वैज्ञानिक महत्व यह है कि इस जैव विविधता से हम ये जान पाते हैं सबसे कि जीवन की उत्पत्ति और विकास को हम जान पाते हैं। जीवन की इस जैव विविधता का महत्व यह है कि जीवन की उत्पत्ति एवं विकास को जान पाते हैं इसके अध्ययन से, जीवन की उत्पत्ति और विकास को। दूसरा इसका महत्व है, हम इससे इसका वैज्ञानिक महत्व ये भी जान पाते हैं कि किसी खास जीव का, किसी खास जीव का, किसी खास जीव का पर्यावरण में क्या रोल होता है, किसी खास जीव का पर्यावरण में क्या रोल है, क्योंकि हर एक जीव का कुछ न कुछ रोल होगा, कुछ न कुछ उसकी भूमिका होगी। साथ ही साथ हम इससे ये भी जान पाते हैं कि भविष्य में जीवन का संचालन कैसे होगा, भविष्य में जीवन का संचालन कैसे होगा। ये बेसिकली क्या है कि जैव विविधता का वैज्ञानिक महत्व है। तो जैव विविधता हमारे लिए तीन दृष्टिकोण से क्या है, महत्वपूर्ण रखते हैं। एक पारिस्थितिकीय महत्व है जिसमें पोषक तत्वों के चक्रण में ये सहायक हैं, दूसरे जीवों के पनपने और विकास में सहायक हैं, गैसों की स्थिरता करते हैं, जलवायु नियंत्रण करते हैं, मौसम का परिमार्जन करते हैं, पर्यावरण को स्वच्छ भरा रखते हैं। आर्थिक महत्व है कि चूंकि एक प्राकृतिक संसाधन है जैव विविधता, इससे हमें ईंधन, चारा, कृषि, भोज्य पदार्थ, औषधि, सौंदर्य प्रसाधन उद्योगों के लिए कच्चे माल इत्यादि चीजें प्राप्त होती है। और इसकी वैज्ञानिक उपादेयता और वैज्ञानिक महत्व ये है कि हम जैव विविधता के अध्ययन से ये जान पाते हैं कि जीवन की उत्पत्ति और विकास कैसे शुरू हुई, किसी खास जीव का पर्यावरण में क्या रोल है। आप भी अपने ऊपर इसे लागू कर सकते हैं। आप जो है आपका पर्यावरण में क्या रोल है। बार बार एक व्यक्ति क्वेश्चन कर रहे थे कि मनुष्य का पर्यावरण में क्या रोल है। आप खुद अपने ऊपर सोचिए कि आपका पर्यावरण में क्या रोल हो सकता है और क्या है। आप पर्यावरण के संरक्षक के रूप में या पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वालों में, और भविष्य में जीवन का कैसे संचालन होगा इसके बारे में हम जान पाते हैं। यहां तक सभी का क्लियर है, कोई डाउट? नेक्स्ट हो जाएगा जैव विविधता के ह्रास या विनाश का कारण। ह्रास का कारण क्या है, ह्रास का कारण। तो जब हमने टॉपिक का फॉर्मेटिंग करना शुरू किया था तभी हमने आपको बताया था कि इसके कारण को दो सेगमेंट में बांटकर हमें जाना है, ठीक ना। तो एक इसमें हो जाएगा जैव विविधता के कुछ प्राकृतिक कारक भी होते हैं, प्राकृतिक कारण, और दूसरा हो जाएगा जैव विविधता के विनाश के मानव जनित कारक, मानव जनित कारक।
प्राकृतिक कारणों में जो जैव विविधता के विनाश का कारण हो जाएगा वो क्या है कि जैसे भूकंप हो, इससे भी जैव विविधता का विनाश। अगर ज्वालामुखी उद्गार होता है तो उससे निकलने वाला मैग्मा बड़े पैमाने पर जैव विविधता के विनाश को के कारण बनते हैं। अगर बाढ़ आ जाए तो ये जैव विविधता का कारण, सूखा पड़े तो पर्यावरण की दशाएं सूखने लगती है, वो जैव विविधता का कारण। अगर दावानल, दावानल का क्या अर्थ होता है, जंगलों में आग लग जाए। इसी तरीके से प्राकृतिक कारणों से यदि सुनामी आ जाए तो ये ऐसी दशाएं हैं जो जैव विविधता के हानि के लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। अगर धरातल से उल्का का टकराव हो जाए, उल्का का टकराव, मेटियोरिक इम्पैक्ट, अगर उल्का का टकराव धरातल से होता है तो ये भी जैव विविधता के विनाश का कारण बन जाता है, क्योंकि अगर धरातल से उल्का का बड़े पैमाने पर टकराव होता है तो ये ग्लोबल क्लाइमेट चेंज का कारण बन जाता है, ठीक है ना। तो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज में क्या होता है, ये जीवों के विनाश का जो है कारण बन जाता है। अब जो मानव जनित कारण है जैव विविधता के विनाश का, उसमें क्या हो जाएगा, बहुत सारे पॉइंट है, लेकिन आप कुछ जो जान लीजिए कि जैसे एक जो तेजी से जनसंख्या वृद्धि हो रही है तो पॉपुलेशन ग्रोथ जो है ये है। इसी तरीके से जो तेजी से और अनियोजित नगरीकरण हो रहा है ये भी जैव विविधता के विनाश का कारण। जो तेजी से औद्योगिकरण और अनियोजित औद्योगिकरण हो रहा है ये तेजी से, क्योंकि इन तीनों ही के कारण क्या होता है कि जब जनसंख्या तेजी से बढ़ेगी, नगरीय क्षेत्र का प्रसार हो, औद्योगिक क्षेत्र का प्रसार हो, तो आवासों के बसाव के लिए हमें जगह चाहिए। इस क्रम में हम क्या करते हैं, वनों का विनाश करते हैं, और वनों के विनाश होने से क्या होता है कि एक तो वनस्पति कट गई तो वो खुद जैव विविधता का विनाश, और वनस्पति के समाप्त होने से कई जीवों के क्या होते हैं, आवास समाप्त हो जाते हैं। तो इन सब के कारण क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है, निर्वनीकरण होता है, और निर्वनीकरण जो है जैव विविधता को प्रोत्साहन देता है। तो निर्वनीकरण, जनसंख्या वृद्धि, तेज नगरीकरण, औद्योगिकरण होता है ये। फिर जो हम कृषि कार्य में कीटनाशी का प्रयोग करते हैं, तो कृषि कार्य में जो हम कीटनाशी का यूज करते हैं या फिर इसमें जो हम रासायनिक उर्वरक का यूज करते हैं, ये भी जैव विविधता के विनाश का कारण बनता है। क्योंकि जब हम कीटनाशी और रासायनिक उर्वरक का यूज करते हैं तो ये मृदा में अवस्थित जो हजारों प्रकार के सूक्ष्मजीवी होते हैं उसको खत्म कर देते हैं। तो आप याद कीजिए जैव विविधता में आपको हमने क्या बताया था कि सूक्ष्मजीवी भी जैव विविधता का अंग है। और अमरजीत असेंबल जी, आपका जो प्रश्न है कृषि जैव विविधता के कारण जैव विविधता के विनाश होने से किस तरीके से रोक सकते हैं। अब यहाँ से आपके प्रश्नों का अर्थ आएगा कि अगर कीटनाशी, रासायनिक उर्वरक, पेस्टिसाइड, हर्बिसाइड, इंसेक्टिसाइड सबके यूज करने से, केमिकल फर्टिलाइजर के यूज करने से अगर जैव विविधता की हानि होती है तो हम इसके विकल्प में क्या कर सकते हैं? हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा दे सकते हैं, हम जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा दे सकते हैं, हम कार्बन कृषि को बढ़ावा दे सकते हैं, हम क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर को बढ़ावा दे सकते हैं, हम धारणीय कृषि को बढ़ावा दे सकते हैं, जो हमें कृषि उत्पाद भी देगा, प्राकृतिक पर्यावरण को होने वाले नुकसान से भी बचाएगा और जैव विविधता का भी संरक्षण होगा। ये आप उसमें लिखेंगे। तो कीटनाशी, रासायनिक उर्वरक का यूज करते हैं। कई ऐसे प्रदूषक भी हैं जो जैव विविधता के विनाश के कारण बनते हैं, तो प्रदूषकों का प्रयोग मानव करता है वो हो जाएगा। बहुत सारी जो विदेशी प्रजातियां होती है जिसको हम लोग एग्जॉटिक स्पीसीज कहते हैं, तो विदेशी प्रजाति जो होती है वो भी जैव विविधता का कारण। विदेशी प्रजाति का अर्थ होता है कि कोई ऐसी प्रजाति जो उस खास पर्यावरण की नहीं है, बाहर से आकर उस पर्यावरण में उसने अपना अधिकार जमा लिया है, उसको हम लोग एग्जॉटिक प्रजाति कहते हैं। जो एग्जॉटिक स्पीसीज होता है वो उस पर्यावरण में आकर दूसरे जीवों के लिए, स्थानीय जीवों के लिए क्या होता है, हानि पहुंचाते हैं। तो एग्जॉटिक स्पीसीज जो होता है वो भी। इसके अलावा जो वन्य जीवों का अवैध शिकार है वो भी क्या है, जैव विविधता के विनाश का कारण है। वन्य जीवों का अवैध शिकार, आप अपने यहाँ देखते हैं हाथी का अवैध शिकार होता है, उसके दांत से आभूषण बनते हैं। चीता का शिकार होता है, उसके खाल का बहुत मूल्य होता है। तो इस तरीके से चीता, हाथी से जो भी इस तरीके से जीव हैं, बड़े पैमाने पर इनका अवैध शिकार भी होता है, जो जीवों के विनाश का कारण बनता है। तो प्राकृतिक क्रियाएं जो होती है कभी-कभी वो भी जीवों के विनाश का कारण है और मानव जनित कारण भी। अभी जो समय है, अभी जो समय है, अभी जो समय है वो बेसिकली जीवों के सामूहिक विलोपन का छठा फेज है, ठीक ना। इसका अर्थ है कि इससे पहले भी पांच बार जीवों का सामूहिक विलोपन हुआ है और कई ऐसे अवसर भी, भी जब जीवों का विलोपन हुआ, धरातल पर मानव का अस्तित्व नहीं था। तो इससे भी आप अंदाज लगा सकते हैं कि प्रजातियों का विलोपन प्राकृतिक कारणों से भी होता है। अब जब प्राकृतिक कारणों से प्रजातियों का विलोपन होता है तो इसमें एक संगठन के संरक्षण के रूप में IUCN, का जिक्र है। आईयूसीएन जो है ना, ये स्थापित कब आईयूसीएन? तो आईयूसीएन स्थापित है 1948 में स्थापित है। और आईयूसीएन का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर मुख्यालय है? स्विट्जरलैंड में है। आईयूसीएन जो है वो बेसिकली क्या है कि पर्यावरण संरक्षण और जीवों के संरक्षण से संबंधित एक सबसे पुरानी संस्था के रूप में आप इसे कह सकते हो। और आईयूसीएन जो है, जिसको हम लोग International Union for the Conservation of Nature कहते हैं, इसके द्वारा क्या किया जाता है कि प्रजाति या जीवों के संरक्षण के उद्देश्य से, प्रजाति या जीवों के संरक्षण के उद्देश्य से उन्हें तीन कैटेगरी में रखा गया। हालांकि इस एनसीईआरटी में तीन कैटेगरी दिया हुआ है, लेकिन आप जब बड़े तौर पर हम लोग पढ़ाते हैं जैव विविधता को आईएएस के क्लास में, ऑफलाइन में या ऑनलाइन में ही बड़े तौर पर, तो नौ कैटेगरी है आईयूसीएन का, उसके बारे में आपको ध्यान में। तो तीन कैटेगरी में रखा है जीवों के और प्रजातियों के संरक्षण के उद्देश्य से आईयूसीएन। इसमें एक जो रखा है उन्होंने, उसको हम लोग कहते हैं संकटग्रस्त प्रजाति। एक को क्या कहते हैं? संकटग्रस्त प्रजाति, अर्थात इंग्लिश में इसको हम लोग कहते हैं इंडेंजर स्पीसीज। दूसरा जो इसमें है उसको कहा जाता है सुभेद्य प्रजाति की श्रेणी में रखा है, वनरेबल स्पीसीज, सुभेद्य प्रजाति। और तीसरा जो इसमें कैटेगरी है उसको कहा है दुर्लभ प्रजाति, रेयर स्पीसीज की कैटेगरी है, दुर्लभ प्रजाति की कैटेगरी। ये तीन आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। संकटग्रस्त प्रजाति का अर्थ होता है जिसके ऊपर वर्तमान समय में विलोपन का खतरा है। जिसके ऊपर क्या है? संकटग्रस्त प्रजाति का अर्थ है जिसके ऊपर वर्तमान समय में विलोपन का खतरा है, यानी ये प्रजातियां विलुप्त होने की स्थिति में आ रही हैं, विलोपन का खतरा। हालांकि इसमें एक और अंदर जाएंगे तो क्रिटिकली इंडेंजर स्पीसीज होता है, क्रांतिक रूप से संकटापन्न प्रजाति, क्रिटिकली इंडेंजर। तो जिनके लुप्त हो जाने का खतरा है प्रेजेंट में, उसको इसमें रखते हैं। और संकटग्रस्त प्रजातियों के संदर्भ में आईयूसीएन के द्वारा रेड डाटा का प्रकाशन किया जाता है। किसका प्रकाशन किया जाता है? रेड डाटा का प्रकाशन किया जाता है। ये डायरेक्ट कई बार प्रश्न स्टेट PCS में आए हुए हैं, <coughs> ये याद रखेंगे। सुभेद्य प्रजाति का अर्थ होता है ऐसी प्रजातियां जिनके ऊपर वर्तमान में विलोपन का खतरा नहीं है, लेकिन अगर उनके संरक्षण के प्रयास नहीं किए गए तो आने वाले समय में वो भी क्या हो जाएंगे, विलोपन के कगार पर आ जाएंगे। इन्हें हम सुभेद्य प्रजाति कहते हैं। फिर से एक बार समझ लेंगे, सुभेद्य प्रजाति ऐसी प्रजातियों को कहते हैं जिनके ऊपर वर्तमान समय में विलोपन का कोई खतरा नहीं है, लेकिन अगर हम उनके संरक्षण के प्रयास नहीं करते हैं जो उनको प्रभावित करने वाले हैं, तो आने वाले समय में वो भी इंडेंजर श्रेणी में आ जाएंगे। इसको हम लोग सुभेद्य प्रजाति कहते हैं। और फिर तीसरा जो दुर्लभ प्रजाति होता है, इसका अर्थ है कि ये ऐसी प्रजातियां हैं जिनकी संख्या विश्व में बहुत कम हो गई है। संख्या कम है, न केवल संख्या कम हो गई है बल्कि इसका अर्थ ये भी है कि ये प्रजातियां अब स्थान विशेष पर ही मिलते हैं, विश्व में स्थान विशेष पर ही मिलते हैं। तो ऐसे प्रजाति को हम लोग क्या कहते हैं, दुर्लभ प्रजाति कहते हैं। अर्थात बड़े क्षेत्रों में विरल रूप से ये प्रजातियां मिलती है। तो आईयूसीएन ने, जिसको हम लोग International Union for the Conservation of Nature कहते हैं, जो उन्नीस सौ अड़तालीस में स्थापित हुआ है, मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है, प्रजाति या जीवों के संरक्षण के उद्देश्य से उसको तीन कैटेगरी में रखा है। एक जो है संकटग्रस्त प्रजाति जिसको इंडेंजर कहते हैं, एक है सुवेद्य प्रजाति जिसको वेनरेबल कहते हैं, और तीसरा है दुर्लभ प्रजाति जिसको रेयर स्पीसीज कहते हैं। तीनों का क्या अर्थ होता है ये आप जान गए हैं, इसको आप ध्यान में रखना है। अब है कि जैव विविधता के संरक्षण के ऊपर थोड़ा सा दिया हुआ है, तो आप इसको ध्यान से देखेंगे। हालांकि वो जैव विविधता के संरक्षण का ही प्रयास था इंटरनेशनल यूनियन का, जैव विविधता का संरक्षण, जैव विविधता का संरक्षण एवं प्रयास। तो देखो जैव विविधता का संरक्षण एवं प्रयास जो करते हैं तो इसमें एक प्रश्न उत्पन्न होता है कि आखिर हम जैव विविधता का संरक्षण क्यों करें और क्यों करें, तो इसका उत्तर अभी के क्लास में आया है। जैव विविधता के महत्व के संदर्भ में आपको इसका उत्तर लिखना है कि आखिर जैव विविधता हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है, पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से कैसे उपयोगी है, सामाजिक दृष्टिकोण से, आर्थिक दृष्टिकोण से, नैतिक दृष्टिकोण से, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, राजनीतिक दृष्टिकोण से कैसे, इस तरह से आपको बताना है क्यों ये है। संसाधन के दृष्टिकोण से, आने वाले जनरेशन के दृष्टिकोण से, वर्तमान दृष्टिकोण से, जलवायु परिवर्तन के दृष्टिकोण से, इतने चीजों को ध्यान में रखकर इस क्यों का उत्तर आएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसमें संरक्षण के प्रयास की जब हम बात करेंगे तो ये तो प्रश्न हो गया संरक्षण क्यों, जिसका उत्तर का पॉइंट मैंने बारह पंद्रह बताया, ये आपको ध्यान में रखना है। अब जब संरक्षण के प्रयास की बात होती है तो इसमें दो चीजों का जिक्र किया गया है। एक प्रयास जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़े व्यापक तौर पर हुए उसके बारे में जिक्र है, अंतर्राष्ट्रीय प्रयास के बारे में जिक्र है जैव विविधता के संरक्षण में। और एक हमारे यहाँ जो राष्ट्रीय स्तर पर बड़े पैमाने पर प्रयास हुए उसके बारे में जिक्र है। तो राष्ट्रीय स्तर पर किसके बारे में जिक्र है, 1972 के एक्ट के बारे में बताया गया है।
तो 1972 का जो एक्ट है इसको हम लोग क्या कहते हैं, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 कहते हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 कहते हैं। और जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 पारित किया गया है भारत सरकार के द्वारा, बेसिकली इसी एक्ट के तहत अपने यहाँ राष्ट्रीय पार्क की घोषणा होती है, नेशनल पार्क की जो घोषणा होती है इसी एक्ट के तहत। न केवल राष्ट्रीय पार्क बल्कि जो वन्य जीव या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एक तरीके से वन्य जीव अभ्यारण्य कहते हैं। तो दूसरा जो वन्य जीव अभ्यारण्य अपने यहाँ घोषित होते हैं वो भी इसी एक्ट के तहत घोषित होते हैं। और तीसरा जो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र होता है, बायोस्फीयर रिजर्व जोन, वह जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र भी इसी नीति के तहत घोषित होता है, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। तो भारत सरकार के द्वारा अपने भौगोलिक सीमा के अंतर्गत फ्लोरा और फौना के संरक्षण के लिए, जैव विविधता के संरक्षण के लिए वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 लाया गया है और उस 72 के तहत राष्ट्रीय पार्क, वन्य जीव अभ्यारण्य और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित किए जाते हैं। जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रयासों में जो महत्वपूर्ण प्रयास का जिक्र है वो है रियो डी जेनेरो प्रयास का, रियो डी जेनेरो। तो रियो डी जेनेरो जो है ये ब्राजील का शहर है, जहां पर उन्नीस सौ बानवे में सतत विकास पर एक सम्मेलन का आयोजन किया गया था उन्नीस सौ बानवे में। और ये जो रियो डी जेनेरो सम्मेलन है जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था ब्राजील के रियो डी जेनेरो में, से हम लोग प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहते हैं, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन। इस फर्स्ट अर्थ समिट में जो है जैव विविधता के संरक्षण के दृष्टिकोण से कई सारी चीजों को प्रावधान में लाया गया था। तो सबसे पहले जिसमें था कि, अ, संकटापन्न प्रजातियों के संरक्षण के लिए प्रयास करने हैं। पहला क्या था रियो डी जेनेरो सम्मेलन में कि संकटापन्न प्रजातियों के संरक्षण के लिए हमें प्रयास करने हैं। दूसरा है कि प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए हमें क्या करने हैं, योजना तैयार करने हैं। प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए योजना तैयार करने हैं। तीसरा, वन्य जीव और वनस्पति का संरक्षण करना है। किसका? वन्य जीव और वनस्पति का क्या करना है, संरक्षण करना है। जीवों के आवास का संरक्षण करना है, क्योंकि आवास का विलोपन जैव विविधता के विनाश का कारण बन रहा है, तो जीवों के आवास का संरक्षण करना है। और जो वन्य जीव और वनस्पति का व्यापार होता है वो अंतर्राष्ट्रीय कायदे कानून के अनुसार होनी चाहिए, कायदे नियमों के अनुसार होनी, क्योंकि जो तस्करी होती है जीवों की अवैध रूप से, वह भी जैव विविधता के विनाश का कारण है। तो इस ब्राजील के रियो डी जेनेरो सम्मेलन में संकटापन्न प्रजातियों के संरक्षण के उपाय पर ध्यान दिया गया, प्रजातियों को विलुप्त होने से कैसे बचाया जा सकता है उस पर ध्यान दिया गया, वन्य जीव और वनस्पतियों का संरक्षण करना है इसमें यह तय किया गया, जीवों के आवास का संरक्षण करना है इसमें यह तय किया गया, और फिर वनस्पति और वन्य जीवों का जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो वो कायदे अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के अनुसार हो, उसके बारे में इसमें बताया गया है। तो ये दो चीजें आपको ध्यान में रखना है। अब एक है इसमें जिसको हम लोग कहते हैं महाजैव विविधता केंद्र, महाजैव विविधता केंद्र, मेगा बायोडायवर्सिटी सेंटर कहेंगे, महाजैव विविधता केंद्र। तो सबसे पहले क्या है कि ये महाजैव विविधता केंद्र है क्या, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये महाजैव विविधता जो है ना, विश्व में कुछ ऐसे देश हैं जिन्हें मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्री का दर्जा दिया गया है। सबसे पहले ये आपको ध्यान में रखना है कि विश्व में कुछ ऐसे देश हैं जिनको क्या किया गया है, मेगा बायोडायवर्सिटी का दर्जा दिया गया। अर्थात ये ऐसे देश होंगे जहां पर जैव विविधता अत्यधिक होगी। ये ऐसे देश हैं जहां पर जैव विविधता अत्यधिक है। तो जो मेगा बायोडायवर्सिटी सेंटर है वो सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है कि व्हाट इज, तो दिस इज अ कंट्री, ये क्या है, कुछ देश हैं जहां पर जैव विविधता अर्थात वनस्पति की, जीवों की, सूक्ष्मजीवियों की प्रजातीय विविधता अधिक पाई जाती है, जैव विविधता अधिक पाई जाती है, तो ये देश हैं। फिर ये देश ऐसे हैं नॉर्मली जो उष्णकटिबंधीय जलवायु दशा में उपस्थित हैं। किस जलवायु दशा में? उष्णकटिबंधीय। हालांकि जब आप देश का नाम सुनेंगे तो फिर आपको लगेगा कि ये देश तो कुछ उष्ण उपोष्ण कटिबंध में भी है, उष्णकटिबंधीय जलवायु दशा में है। और ये देश उष्णकटिबंधीय जलवायु दशा में है, अर्थात यहाँ पर तापमान, वर्षा, आर्द्रता इत्यादि की अनुकूल दशाएं हैं। और अनुकूल दशा होने के कारण क्या है कि यहाँ पर जैव विविधता अधिक पाई जाती है, इसलिए ऐसे देशों को क्या कहा गया है, जैव विविधता यानी मेगा बायोडायवर्सिटी कहा गया है। ऐसे देशों की जो संख्या थी वो प्रारंभ में बारह, ऐसे देश कितने थे, ट्वेल्व देश थे, लेकिन वर्तमान समय में मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्री की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है, सत्रह हो गई है मेगा डायवर्सिटी की कंट्री। और इस सत्रह में भारत भी शामिल है, अर्थात इंडिया भी एक मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्री वाला देश है। और क्यों ना हो, जहां पर इतनी विविधताएं पाई जाती है, तो भारत भी क्या है, एक मेगा बायोडायवर्सिटी कंट्री का देश है।
जो सत्रह जैव विविधता वाले जो देश हैं, ये यूपीपीसीएस में प्रश्न एक बार आया हुआ है, ऑप्शन दिया हुआ है कुछ देशों का नाम और पूछा हुआ है कि आप बताइए कि इसमें से कौन मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री है। तो जो सत्रह देश हैं इसमें एक है जिसको हम लोग कहते हैं मैक्सिको, मैक्सिको है, फिर इसमें कोलंबिया है, मैक्सिको है, कोलंबिया, कोलंबिया के बाद इसमें आ जाएगा Ecuador, Peru, Brazil, Ecuador Latin अमेरिकी और अमेरिकी, Ecuador, Peru, Brazil, Ecuador, Peru, Brazil और अफ्रीकी कंट्री में आ जाएंगे तो जायरे यानी कॉन्गो, फिर इसमें मेडागास्कर, चीन, भारत, मेडागास्कर, चीन, भारत, जैसे पहले भी आपको बताया मेडागास्कर, चीन, Bharat, Malaysia, Indonesia, Australia, Malaysia, Malaysia, फिर इंडोनेशिया और फिर कौन सा देश हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो प्रारंभ में ये बारह देश हैं जिन्हें मेगा बायोडाइवर्सिटी का दर्जा दिया गया। और फिर ये ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जीव अधिक संकट में भी हैं, ये भी ध्यान में रखेंगे। ये ऐसे देश हैं यानी मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री वाले जो देश हैं यहाँ पर क्या है, जीव संकट में भी है, ठीक ना। और जीव संकट में है इसलिए आईयूसीएन के द्वारा क्या किया गया है, इन्हें हॉट स्पॉट के रूप में निर्धारित किया गया। क्योंकि इन देशों में जीव संकट में भी है इसलिए आईयूसीएन के द्वारा इन देशों के क्षेत्र को हॉट स्पॉट को का दर्जा दिया गया है, हॉट स्पॉट के रूप में भी निर्धारित किया गया, जैव विविधता के हॉट स्पॉट के रूप में निर्धारित किया गया है। और बेसिकली हॉट स्पॉट की जो पहचान का आधार है, हॉट स्पॉट की पहचान का जो सर्वप्रमुख आधार है वो क्या है, तो हॉट स्पॉट की पहचान का आधार जो है वो वनस्पति है, क्योंकि वनस्पति जो होता है किसी भी प्राकृतिक पर्यावरण का प्राथमिक उत्पादक होता है और किसी भी प्राकृतिक पर्यावरण में जितनी ही प्राथमिक उत्पादकता होगी उस परितंत्र में उतने ही संसाधन होंगे, जीवों की उतनी ही विविधता हो सकती है। ये UPSC में पूछा हुआ है कि हॉट स्पॉट के निर्धारण का आधार क्या है, तो वनस्पति। और वनस्पति क्यों है, क्योंकि ये प्राथमिक उत्पादकता को प्रोवाइड करता है प्रकाश संश्लेषण के दौरान। तो ये रहा आपके आज के जैव विविधता का टॉपिक।
अब अगर आज जो चर्चा हुई है क्लास में जैव विविधता वाले जो NCERT में दिया हुआ है उससे संबंधित यदि आपको कोई प्रश्न पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। और अब जो आप कहेंगे कोई टॉपिक पढ़ाने के लिए तो बेसिकली रिपीटेशन होगा, क्योंकि उन चीज़ों को आप सेवेंथ में, एट में, नाइन्थ, टेंथ सब के NCERT में पढ़ चुके हैं। तो आप इसका नोट्स बनाइए, खूब अच्छे से तीन चार बार रिवीजन कीजिए और निसंदेह इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। और जब इसके NCERT के आधार पर आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर लेंगे तब आपको टेक्स्ट बुक भी समझ में आएगा और ये आपको पीटी मेंस में कई बार डायरेक्ट प्रश्न भी देगा, यहाँ से आपको बहुत इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। साथ ही साथ आपसे ये भी कहूँगा कि इस पढ़ाने के क्रम में अगर कहीं पे गलती हुआ हो, क्योंकि मानवीय भूल हो सकता है, तो उस भूल को आप लोग माफ़ करेंगे, क्योंकि हम भी कंप्यूटर या रोबोट हैं नहीं, इंसान हैं, तो कभी हो सकता है मुंह से कुछ वैसा शब्द निकल गया हो, आप लोगों को कभी भरा बुला कर दिया हो, तो इस सारी चीज़ों के लिए आपसे माफ़ी मांगते हैं। बीच बीच में आपसे ज़रूर हमारी मुलाकात होते रहेगी, कभी कभी हम मैराथन सेशन लेकर आपसे आते रहेंगे। तब तक के लिए सभी को thank you है, धन्यवाद है, thank you, धन्यवाद है, गुड नाइट है सभी को।